Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 4 hindi Arihant workbook का chapter 13 hudhud. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास workbook नहीं है तो मैंने workbook का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आपको 1 से लेके 5 तक सारे workbook मिल जाएंगे। आप अमेज़ॉन से जाके इजीली ख़रीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। hudhud, ठीक है, hudhud. उचित विकल्प पर सही का निशान लगाइए। जो उचित विकल्प है उस पर सही का निशान लगाना है। सुलेमान बादशाह किस कारण से परेशान हो रहे थे? किस कारण से? सर्दी से, बरसात से, धूप से, बीमारी से। तो धूप से परेशान हो रहे थे, टिक लगा देंगे। निम्न में से हुदहुदों के मुखिया की विशेषता कौन सी है? चतुर, मूर्ख, समझदार या सीधा? तो चतुर, टिक लगा देंगे। निम्न में से कौन सा शब्द hudhud पक्षी के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है? कौन सा शब्द? सुंदर, कुरूप, अच्छा या चालाक? तो सुंदर, टिक लगा देंगे। hudhud के पंखों का रंग कैसा होता है? सफ़ेद, काला, रंग बिरंगा या भूरा? तो काला होता है, टिक लगा देंगे। hudhud की गर्दन का अगला हिस्सा किस रंग का होता है? भूरा, बादामी, सफ़ेद या काला? तो बादामी रंग का होता है, टिक लगा देंगे। सही कथन के सामने सही तथा गलत कथन के सामने गलत का निशान लगाइए। बादशाह ने गिद्धों से सहायता मांगी, सही। हुदहुदों ने बादशाह की सहायता करने से इनकार कर दिया, गलत। सुलेमान ने हुदहुदों के मुखिया की प्रार्थना को अस्वीकार कर दिया, गलत। हुदहुदों का वंश समाप्त हो गया है, गलत। हुदहुदों का सारा शरीर रंग बिरंगा और चटकीला होता है, सही। बॉक्स में से उचित शब्दों का चुनाव करके रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखिए यहाँ पर बॉक्स है, इसमें बहुत सारे शब्द दिए गए हैं, जो सही शब्द है उसे चुन के लिखना है आपको। बादशाह का नाम क्या था? सुलेमान, तो सुलेमान था, लिखेंगे। मुखिया ने सभी हुदहुदों को इकट्ठा किया। मैंने खूब परामर्श करके यह वर मांगा है। उसके बाद है hudhud हमारे देश के सभी भागों में पाए जाते हैं। मादा hudhud 3 से 10 तक अंडे देती है, ठीक है। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। hudhud एक बहुत ही सुंदर पक्षी है। इसके शरीर का सबसे सुंदर भाग इसके सिर की कलगी होती है। वैसे तो यह इसे समेटे रहता है, पर जैसे ही किसी तरह की आवाज़ होती है यह चौकन्ना होकर परों को फैला लेता है। तब यह कलगी देखने में हूबहू किसी सुंदर पंखों जैसी लगने लगती है, ठीक है।
अब प्रश्न है कि hudhud के शरीर का सबसे सुंदर भाग कौन सा है? तो इसके सिर की कलगी। आवाज़ सुनाई पड़ने पर hudhud क्या करता है? यह चौकन्ना होकर परों को फैला लेता है। इसकी कलगी कैसी दिखाई देती है? सुंदर पंखों जैसी। हूबहू शब्द का अर्थ लिखिए। हूबहू का क्या होगा अर्थ? मिलता जुलता। अति लघु उत्तरीय प्रश्न। बादशाह सुलेमान किस पर बैठकर जा रहे थे? किस पर? उड़न खटोले पर। सुलेमान ने किस किस से मदद मांगी? गिद्धों और हुदहुदों के मुखिया से। हुदहुदों के मुखिया ने किससे परामर्श किया? अपने सभी साथियों के साथ। hudhud की चोटी किस रंग की होती है? बादामी रंग की। लोग किस प्रकार हुदहुदों के सिर पर लगी सोने की कलगी को इकट्ठा करने लगे? तो तीर से मार मार कर, ठीक है, लोग तीर से मार मार कर उस सोने की कलगी को इकट्ठा करने लगे। लघु उत्तरीय प्रश्न। वंश समाप्त होने की बात सुनकर सुलेमान ने क्या कहा? तो सुलेमान ने कहा, मैंने तो शुरू में ही तुम्हें चेतावनी दी थी। हुदहुदों की दुम कैसी दिखाई देती है? तो दुम का भीतरी हिस्सा सफ़ेद और बाहरी हिस्सा काले रंग का होता है। hudhud की चोंच कैसी दिखाई देती है? वह अपनी चोंच का इस्तेमाल कैसे करते हैं? तो चोंच पतली, लंबी और तीखी होती है। अपनी चोंच का इस्तेमाल वो कीड़े मकोड़े को ढूंढने में करता है। hudhud को हजामिन चिड़िया क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी चोंच नाखून काटने वाली नहरनी से बहुत मिलती है, इसीलिए इसे हजामिन चिड़िया कहा जाता है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। सुलेमान ने गिद्धों से क्या मदद मांगी और क्यों? गिद्धों ने मदद ना करने के लिए क्या बहाना बनाया? तो पंखों से अपने सिर पर छाया करने को कहा, क्योंकि उन्हें गर्मी लग रही थी। ठीक है, क्योंकि उन्हें धूप लग रही थी, धूप के कारण गर्मी लग रही थी उसे। गिद्धों ने कहा कि हम तो इतने छोटे-छोटे हैं और हमारे तो पंख भी नहीं हैं। ठीक है, इस ये बोल के उसने बहाना बना दिया। हुदहुदों के मुखिया ने बादशाह से क्या वरदान मांगा? वरदान मांगने के बाद हुदहुदों के मुखिया क्यों घबरा गए कि आज से हमारे सिर पर सोने की कलगी निकल आए। ठीक है, क्या वरदान मांगा?
मांगा, वरदान मांगा कि आज से हमारे सिर पर सोने की कलगी निकल आए। और वरदान मांगने के बाद मुखिया घबरा गए क्योंकि लोग तीर से मार मार कर सोने की कलगी इकट्ठा करने लगे। hudhud को किन किन नामों से पुकारा जाता है और क्यों? तो हुप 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 बोलने के कारण इसे हुप्पू कहा जाता है। दूब में कीड़ा ढूंढने के कारण इसे पदुबया भी कहते हैं और सुंदर कलगी की वजह से इसे शाह सुलेमान भी कहकर पुकारते हैं। ठीक है, इसके बाद है ये सारा जो है ना प्रश्न, ये वाला आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि ये एग्ज़ाम में आ सकता है कि हुप्पू को, hudhud को किन किन नामों से पुकारा जाता है। ठीक है, तो ये सारा आप याद करेंगे। इसके बाद है भाषा आधारित प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ लिखिए। अर्थ लिखने वाला भी बहुत आता है एग्ज़ाम में, तो सारा ही प्रश्न जो है ना आपको याद करना है अच्छे से। चतुर, चतुर का क्या होगा? चालाक। फौरन का जल्दी, परामर्श का सलाह, चेतावनी का सावधान, चौकन्ना मीन्स सतर्क, दुम का पूंछ, अवश्य का जरूरी और कलगी का क्या होता है? पक्षियों के सिर पर निकला हुआ बालों का गुच्छा या चोटी। ठीक है, इसके बाद है मसूर का प्रसिद्ध वरदान का खुश होकर दी जाने वाली वस्तु। वरदान मांगना यानी वरदान में जो भी खुश होकर दिया जाता है उसे वरदान कहते हैं। ठीक है, इसके बाद है समान अर्थ वाले शब्द पर सही का निशान लगाइए। आकाश, आकाश का समान अर्थ इसमें से कौन सा है? बादल, गगन और घटा, तीन है तो तीनों में कौन सा होगा? गगन। टिक लगाएंगे। मदद, सहायता, प्रसन्न का कौन सा होगा? खुश। पड़ का ऊपर, दूब का घास, घर का गृह। ठीक है, इसके बाद है पाठ के आसपास। अब इसमें देखिए प्रश्न है आपके लिए, अगर आपको अपने जीवन में कोई सिद्ध पुरुष मिल जाए और प्रसन्न होकर आपको कुछ वरदान देना चाहे तो आप उनसे कौन से दो वरदान मांगेंगे? सोचकर उत्तर दीजिए। तो ये वाला आपको खुद बनाना है कि आपको, आप मान के चलिए कि आपको कोई भी ऐसा इंसान मिल जाए जो कि जिससे कि आप वरदान मांगना चाहते हैं, वो आपको बोले कि मांगो मुझसे क्या वरदान मांगना चाहते हो, तो आप क्या वरदान मांगेंगे? आप ज़रूर ही ये वरदान मांगेंगे कि मुझे एग्ज़ाम में पास कर दीजिए, बिना पढ़े मुझे एग्ज़ाम में पास कर दीजिए, अच्छा नंबर मैं अच्छा नंबर ले आऊँ। आप यही वरदान मांगेंगे या अपने लिए बहुत सारी चीज़ें मांगेंगे, है ना, खिलौने मांगेंगे, हो सकता है जो भी इच्छा हो। लेकिन ये बिल्कुल ही ज़रूरी बात है कि बिना मेहनत किए कुछ भी नहीं मिलता है, इसीलिए आपको पढ़ना पड़ेगा। पढ़ के ही आप आगे पहुंच सकते हैं और एग्ज़ाम में पास कर सकते हैं। और अगर आप अच्छे से पढ़ेंगे, मन लगाकर पढ़ेंगे, तो जो भी चीज़ें हैं, खिलौने हो या आपको जो भी चीज़ चाहिए वो आपके मम्मी पापा आपको ऐसे ही ला के दे देंगे, ठीक है। लेकिन फिर भी अगर आप कोई वरदान मांगना चाहते हैं तो क्या वरदान मांगना चाहेंगे, तो आप इसे अपने शब्दों में लिखिए और मुझे ज़रूर बताइए कमेंट करके कि आप क्या वरदान मांगना चाहते हैं अगर आपको कोई सिद्ध पुरुष मिल जाए तो, ठीक है। आपको कौन सा पक्षी अच्छा लगता है और क्यों, पांच वाक्य लिखिए। तो इसमें भी आपको खुद ही लिखना पड़ेगा। बहुत सारे पक्षी हैं जैसे कि कोयल, तो कोयल आप बोल सकते हैं कि कोयल अच्छा लगता है, तो कोयल क्यों अच्छा लगता है, क्योंकि उसका आवाज़, उसकी जो बोली होती है वो बहुत ही मीठी होती है, सुनने में अच्छी लगती है, इसलिए कोयल अच्छा लगता है। या फिर आप मोर बोल सकते हैं, तो मोर क्यों अच्छा लगता है, क्योंकि वो बहुत अच्छा नाचता है, ठीक है, उसके पंख बहुत अच्छे होते हैं। तो किस कारण से आपको कौन सा पक्षी अच्छा लगता है, तो आप इसे भी अपने शब्दों में लिखेंगे, ठीक है। तो आपका workbook कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा पढ़ के आपको मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.